हेलो दोस्तों, repairing with SK चैनल में आप लोगों का स्वागत है। ये देखिए हमारे पास पॉली कैब का बल्ब आया है, ये 12 वाट लिखा हुआ है इसके ऊपर। और दोस्तों ये भारी बल्ब है, तो दोस्तों ये चार्जिंग वाला बल्ब है, ठीक है दोस्तों। 12 वाट में पॉली कैब ने लॉन्च किया था, बाकी ये लगभग 9 ही वाट में लगभग सभी कंपनियों के आते हैं, कोई कोई 12 वाट में आता है, लेकिन बैटरी पे 9 ही वाट जलते हैं। तो दोस्तों देखिए इसके जैसे ये दोनों पॉइंट हम शॉर्ट करते हैं तो ये जलने लगता है। कस्टमर का कहना कि ये बैटरी पे वर्क करता है, बैटरी से वर्क करता है। हम देखिए इसके पॉइंट बढ़ा के दिखा दे रहे हैं, वो कैमरा असल में मेरा अब मैंने सेट किया है। तो देखिए ये दोनों पॉइंट जैसे ही हम बढ़ाएंगे तो ये जलने लगेगा। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये पॉइंट भिड़ाने से जलता है। बैटरी पे हमारा ये वर्किंग है, बैटरी से हमारा ये वर्किंग है। जैसा कस्टमर ने बोला था, इसको उंगली को गीला वीला करके पानी से लगाएंगे तो भी ये वर्क करेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा बैटरी से वर्क कर रहा है और ये बिजली से वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है दोस्तों। तो मतलब कहने का है कि मतलब ये हमारा बैटरी चार्ज होने पे जलता है, लेकिन लाइट जैसे ही आती है वो हमारा ये वर्क नहीं करता है। तो हम देखेंगे इसमें ऐसी क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों हमने इसको लाइट में लगा लिया है और मीटर को 200 वोल्ट पे सेट कर लिया। और देखिए ये इसका माइनस है और इधर सॉरी ये एक मिनट, ये देखिए यहाँ एलईडी माइनस लिखा हुआ है और यहाँ पे एलईडी प्लस लिखा हुआ है वाइट वाले तार पे। तो आप इसमें दोनों में पहले हम वोल्टेज चेक करेंगे। मीटर को 200 वोल्ट पे सेट किया है, ये देख लीजिए मीटर को 200 वोल्ट डीसी पे सेट किया है और इसकी वोल्टेज हम चेक करेंगे। सॉरी मीटर पलट के, ये वाइट वाला हमारा प्लस है। तो देखिए दोस्तों 112-13 वोल्ट इस पे करंट आ रहा है, 111, 112, 113। तो देखिए दोस्तों ड्राइवर हमारा सही है, ये देखिए पूरा परफेक्ट है और ये स्पार्किंग भी अच्छे से ले रहा है। मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए बेहतरीन स्पार्किंग ले रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो ड्राइवर हमारा ओके है, बट ये जल क्यों नहीं रहा है? कोई बात नहीं, हमें तो पता ही है कि इसमें प्रॉब्लम क्या आती है, हमने आपको पहले भी बताया हुआ, लेकिन हम और भी हमारे जो नए भाई हैं तो देखिए इसकी ये एलईडीज़ वगैरह हैं, जो ये एस एम डी एल ई डी ये काली पड़ जाती है दोस्तों। तीन, दो तीन साल चलने के बाद ये बल्ब में, चार्जिंग वाले बल्ब में ये प्रॉब्लम ज़रूर आती है। तो हम इसकी एलईडीज़ गिन रहे हैं, इसमें समथिंग सत्रह अठारह अठारह एलईडी हैं दोस्तों, अठारह एलईडी हैं हमारी इसमें लगी हुई, जो कि हमारी जब लाइट आती है तब वर्क करती हैं। तो 9 वोल्ट की हमारी वही तीन फिलामेंट की एस एम डी एल ई डी इसमें लगी हुई हैं। तो हम इसको अलग कर लेते हैं, इसके तार वगैरह, और कैसे क्या होता है इसमें, कैसे क्या रिपेयरिंग होती है इस चीज़ में, वो हम आपको दिखाएंगे ताकि आप भी ये आसानी से कर पाएँ। दोस्तों ऐसा कुछ बड़ा काम नहीं है। और इसकी एसएमडी और एलईडी हम लेने जाएंगे तो ये मिलेगी ही नहीं, तो ये कंपनी का बल्ब है, ये बेकार हो जाएगा। फिर इस वजह से हम इसको ही रिपेयर करेंगे और कैसे रिपेयर करते हैं वो हम आपको बता देंगे। कई लोग हैं भाई इसका सामान ही नहीं मिला तो ये बेकार हो गया, इसको फेंक देते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। मेरे पास मतलब हमारे <laughs> पास सब चीज़ का इलाज है, ऐसा नहीं कोई भी चीज़ आ जाए लगभग लगभग हम उसका इलाज कर ही देते हैं। और दो, देखिए दोस्तों मुझे ये दिखा, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इसका कंडेंसर भी फूला हुआ है जो कि इसमें लगा हुआ है। ये देखिए 80 वोल्ट 100 यूएफ का कंडेंसर लगा हुआ है इसमें और ये फूला हुआ है, इसका पेट फूला हुआ है भाई, ये <laughs> तो गया, कोई बात नहीं, ये वर्क अभी कर रहा है लेकिन कोई हम इसको चेंज ही कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए इसमें जो हीट सिंक लगी थी, मतलब इसकी एमसीपीसी में जो हीट सिंक लगी थी, हम उसको खोल लेंगे। ये देखिए ये हीट सिंक लगी है, ये दो पेंच से इसको खोल लेंगे और अलग कर लेंगे। और कैसे क्या इसमें फिर काम करना है, कैसे क्या वर्क करना, पूरा डिटेल से दोस्तों परफेक्ट बना देंगे आपको। देख लीजिए, आप देखते रहिए, मैंने जैसा ही कहा दोस्तों। बस आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए और कमेंट वगैरह किया करिए दोस्तों। मैं हर चीज़ का आपको अपने चैनल पे काम सिखाने की कोशिश करता हूँ, आप सीख लीजिए और अच्छे से कहीं मतलब मैं जो काम आपको सिखाऊँगा ना वो काम आप मतलब वर्क करेंगे उसको देख के, ये नहीं कि देखा और भूल गए, ऐसा नहीं है। जो आप वर्क करेंगे वो आपको मैं काम सिखाऊंगा ताकि आप अपना काम चालू करें। तो दोस्तों हम घर लेके आ गए हैं, ये अपना प्रेस, प्रेस है जो लोहे वाली, उस पर हमने ये S M D, M C P C रखी है और इसके ये देखिए हीट कर लिया है, हीट करके और इसकी हम एस एम डी जो है एल ई डीज़ वो चेंज कर देंगे। अठारह एल ई डीज़ थी इसमें, तो हमने ये अपनी नौ वाट वाली बल्ब वाली दो एम सी पी सी ली है और इनको इसमें चेंज करेंगे। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया मतलब तरीका है और मैं ये करता हूँ और आप भी देख के ये कर सकते हैं दोस्तों। मुझे मज़ा आता है ये चीज़ करने में, तो मैं ये बल्ब रिपेयर कर देता हूँ। और इस बल्ब के हम कस्टमर से सौ रुपये लेंगे ही, सौ एक सौ दस रुपये ले लेंगे, क्योंकि ये भाई हम काम कर रहे हैं इसमें और ये काम मतलब कस्टमर का कहीं भी नहीं होगा, मतलब ये एम सी पी सी मिलेगी नहीं और हर आदमी ये काम करता नहीं, तो हम करेंगे। और कस्टमर हमारे पास और भी चीज़ें लेके आता है ताकि उसको भरोसा हो जाता है कि भाई ये आदमी मेरा काम कर देगा। ये देखिए मक्खन की तरह ये एलईडी सारी हमारी निकल जाएंगी। बहुत ही सीधी हैं दोस्तों, इनको कहते ही ये चिमटी से हट जाती हैं अपनी जगह से, कोई भी दिक्कत नहीं है।
<laughs> और दूसरी इसमें हम लगाएंगे, ये जो हमारी इधर प्लेट गर्म हो रही है तो तुरंत ही इसमें कुछ भी नहीं करना दोस्तों, सोल्डिंग वगैरह कुछ नहीं करनी, बस ये S M D L E D जैसे हमने हटाई हैं वैसे ही लगा देनी उसमें से हटा के। बस इसमें बस इसमें देखिए एक जो चौड़ा हिस्सा होता है वो माइनस होता है और एक पतला हिस्सा होता है वो प्लस का होता है, तो बस हमें वो देखना है। और इसमें देखिए हम ये, अब आप ध्यान से देखिए थोड़ा सा, ये देखिए ये मैं इसमें से हटाऊँगा ना तो इसमें भी प्लस माइनस है और उसमें भी प्लस माइनस, सेम इसका प्लस माइनस उठा के उधर हमें सेट कर देना, बस कोई भी दिक्कत नहीं है दोस्तों। बेहतरीन तरीके से काम होगा और बेहतरीन तरीके से हम लोग पैसे भी कमाएंगे दोस्तों। ये चीज़ें मतलब भाई ये जुगाड़ है, ये सब मिस्त्रियों के सीक्रेट होते हैं, लेकिन हम कोई सीक्रेट नहीं रखना चाहते, हम आपको वो भी चीज़ें सिखा देंगे जो कि हम काम करते हैं। ये देखिए बेहतरीन तरीके से ये हम लगाएंगे इस पर और कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप देख लीजिए बेहतरीन जैसे काम हो रहा है वैसे ही आपको करना है, ठीक है दोस्तों। तो आप देख लीजिए इसी प्रकार से आपको काम करना है। ये देखिए इसके प्लस माइनस को बस देख के जहाँ उधर से आप प्लस माइनस देखेंगे और उसी प्रकार से इधर रख देना है, कोई भी दिक्कत नहीं है। और यही चीज़, यही अब ये हमारी जो हम माउंट कर रहे हैं इसमें एसएमडी, ये हमारी साल डेढ़ साल वर्क करेंगी, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर हमारा ड्राइवर प्रॉपर वर्क करता रहता है तो ये साल डेढ़ साल कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। देखिए दोस्तों थोड़ी बहुत दिक्कत होती है भाई, छोटा काम है तो कोई भी दिक्कत नहीं है उसमें। आप देख लीजिए परफेक्ट प्रोफेशनल वर्क मैं आपको सिखा रहा हूँ। ये देखिए कोई भी दिक्कत नहीं है, ये जल्दी कोई काम करता नहीं है और इसके अच्छे पैसे मिल जाते हैं भाई। अब मान लो दस बारह रुपये लगा के हम इसमें आराम से मान लो सौ एक सौ दस रुपये कमा लेंगे तो क्या दिक्कत है। कितनी देर का काम है दोस्तों, हमने कितनी देर काम किया दोस्तों। यही चीज़ें मैं आपको सिखाना चाहता हूँ और आप सीख लीजिए। और ये हाइलो, अब तो ये मान लो हमारा छोटा बल्ब है, कोई हाइलोजन वगैरह है, कोई ज़्यादा बढ़िया कोई चीज़ है, मान लो महंगी चीज़ है, उसमें भी आप ये काम करेंगे तो अच्छे पैसे आपको इससे भी ज़्यादा मिलेंगे। तो इसलिए आप ये काम सीख लीजिए। ये देखिए अब हम जैसे उधर से हमारी निकल रही प्लस माइनस, हम इसमें प्लस माइनस देख के वैसे ही माउंट करे दे रहे हैं। आप देख लीजिए इसी प्रकार से आपको काम करना रहेगा और बड़ा ही बेहतरीन वर्क है दोस्तों। लेकिन आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए दोस्तों, कमेंट वगैरह किया करिए ताकि मुझे अच्छा लगे और हम मोटिवेट हो आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाने के लिए। दोस्तों इस काम में मेहनत लगती है थोड़ी सी और दिमाग थोड़ा सा लगता है, ज़्यादा नहीं। तो आप ये छोटे मोटे वर्क करके आप अच्छे से पैसे कमा सकते हैं। मेहनत क्या है दोस्तों, कोई बोरा तो ढोना नहीं है, बोरी तो ढोनी नहीं है, तो इस वजह से आप ये काम करके अच्छे से आप पैसे कमा सकते हैं। देख लीजिए आप बेहतरीन तरीके से। और ये बल्ब दोस्तों बहुत ही बेहतरीन जलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। हम जो भी काम करते हैं उसमें कोई फेक वीडियो, मैंने आपको पहले ही बता रखा और आपको भी पता कि मेरे चैनल पर कोई फेक वीडियो नहीं मिलती है। तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिए। पूरा सब कुछ फ्री है, कोई भी एडवाइस वगैरह लाइफ टाइम के लिए कोई भी दिक्कत नहीं है। आप देखिए और शेयर कीजिए। दोस्तों थोड़ी प्रेस ये गर्म हो गई थी तो मैंने तार हटा दिया है।
और ये हमारा वर्क लगभग लगभग पूरा हो चुका है। इसमें ये एक रह गई, वो दो अठारह एल ई डीज़ हमने गिन ली थी, तो इसीलिए हमने दो प्लेटें गर्म की थी और उनके दोनों के बस इसमें सोल्डिंग वगैरह कुछ नहीं, पेस्ट वगैरह कुछ नहीं लगाना दोस्तों, बस ऐसे ही उठाएं और ऐसे ही रख दें, वो अपने आप ही मेल्ट होके अपने आप ही चिपक जाएगी अच्छे से, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। ये देखिए बेहतरीन तरीके से हमारी सारी सोल्ड हुई और अब हम इसको हटा के अलग रख देंगे, अलग रख देंगे थोड़ा ठंडा होने के लिए। ये देखिए थोड़ी सी एल ई डी ये मुझे दिख रही थी तो मैं, मैंने इनको दबा दिया थोड़ा सा, बाकी वो अपने आप ही शोल्ड हो जाती हैं इतनी बेहतरीन तरीके से, जो आपको दिखे तो उसको सेट कर सकते हैं, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। वैसे ये हो ही गई होगी सोल्ड, तो मैं इसको साइड में रखता हूँ ठंडा होने के लिए। और एक और ये हमारी प्लेट थी साथ में, हम इसका भी वर्क कर लेंगे। मैंने कहा मैं कर रहा हूँ तो आपको दिखाई दूँ दोस्तों। इसी प्रकार से जितनी भी प्लेट आपके पास है, क्योंकि कंपनी के वो मैच मैचिंग की होती है और दूसरी प्लेट उसमें लगभग लग तो जाती है लेकिन कई बार मैच ही नहीं होती, तो इस वजह से हम इसका काम कर लेते हैं और अच्छे पैसे मिलते तो उसमें हमें कोई दिक्कत नहीं। अगर ये दस बीस रुपए की आती होती तो हम चेंज ही कर देते, लेकिन ये थोड़ी सी महंगी आती है और हम इसका ऐसे करके काम कर सकते हैं। देखिए ये भी मेरी प्लेट कंप्लीट हो चुकी है और अब हम आगे चलते हैं और अपना जो बल्ब था उसको रिपेयर करेंगे। ये देखिए हमारी जो प्लेट थी वो बेहतरीन तरीके से कंप्लीट हो गई है, सारी एल ई डीज़ इसमें चिपक चुकी हैं, ये ठंडी भी हो गई है। तो अब हम अपना बल्ब निकालेंगे और इसको रिपेयर करेंगे। दोस्तों ये मैं अपने घर पे वर्क कर रहा हूँ, बल्ब मैंने अपनी दुकान पे खोला था लेकिन यहाँ वहाँ पे मेरे पास इन्वर्टर से है तो प्रेस वगैरह वहाँ चल नहीं सकती, तो मैं अपने घर पे ये मैं मेज़ मैंने लगा रखी है और मैं यहाँ वर्क कर लेता हूँ, जो कि दुकान पे नहीं होता कोई कोई मेरा। ये देखिए सोल्डिंग आयरन हमने इसमें लगा दिया प्लग में और गर्म होने के लिए, ताकि हम इस बल्ब का काम अच्छे से कर सकें। तो देखिए वही बल्ब है दोस्तों पॉलीकैब का, और वही हमारा सब कुछ है। ऐसा नहीं कुछ फेक वेक नहीं भाई मैं बनाता हूँ और ना ही मैं आपको सिखाऊंगा। मैं अपने भाइयों को कामयाब करना चाहता हूँ ताकि वो भविष्य में आगे काम करके वो सीख सकें और काम कर सकें। ऐसा नहीं भाई मुझे अपना ही मतलब नहीं है। देखिए दोस्तों ये कंडेंसर मैंने बड़ा वाला इसमें लगा दिया था, एक एलईडी पुराने ड्राइवर का निकाल के। तो देखिए दोस्तों सौ वोल्ट सौ यू एफ का है, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा बेहतरीन वर्क करेगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। और ये देखिए ये इसके जो तार होते हैं चार, अगर आप भूल जाएं, वैसे तो आप फ़ोटो वगैरह खींच लें, और अगर भूलने का मतलब ही नहीं, क्योंकि उस पे जो हमारा ड्राइवर पे इसके कोड वर्ड लिखे हुए हैं, L E D plus minus E N और बी टी करके लिखा हुआ है, तो वहाँ आप देख लीजिए। और सेम जो हमारी एम सी पी सी होती उस पर भी वही कोड वर्ड लिखे होते हैं, तो आपको वो तार वहीं पे जोड़ना है अगर आप भूल जाएं तो उसके लिए। बाकी ऐसा कुछ नहीं है, हमें तो याद ही रहता है। तो दोस्तों पहले आप प्लस माइनस के प्लस माइनस एलईडी के तार जोड़ेंगे और उसके बाद ये जोड़ेंगे। मैं आपको और भी चीज़ें दिखा देता हूँ। कई भाई ने पूछा था कि ड्राइवर में रिपेयर करने लायक क्या होता है, तो वो भी आप चीज़ देख लीजिए इसमें, मैं वो भी आपको समझा दे रहा हूँ कि इसमें रिपेयर करने लायक क्या होता है। ये देखिए दोस्तों, ये जो होती है रजिस्टेंस, ये कई बार ख़राब हो जाती, ये ऐसे हमारी एमओवी उड़ने के कारण, और ये ड्रम कॉइल हट जाती है, कई बार ख़राब हो जाती है। और ये जो ड्राइवर है, ड्राइवर लूजिंग वगैरह हो जाती है, कई बार यहाँ जलने से लूजिंग वगैरह हो जाती है, तो वो रिपेयर कर सकते हैं हम। बाकी इसमें और कुछ रिपेयर लायक होता नहीं है। ये देखिए, और इसमें कुछ भी रिपेयर लायक नहीं होता भाई। और ये देखिए, ये दो आईसी लगी हुई, ये आप चेंज करोगे नहीं, क्योंकि इतना भाई इसमें कॉस्टली आता नहीं है कि भाई ये चेंज करके आप अच्छे से मतलब नया लगा दोगे तो उसकी लाइफ भी होगी। और ये लग सकता है, हमारी एमसीपीसी दूसरी नहीं लग सकती, लेकिन ड्राइवर लग सकता है। और ना तो वो जो एमसीपीसी है बड़ी वाली, उसके बैक साइड में आप चिपका के दूसरी एमसीपीसी और ड्राइवर लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो जो चीज़ रियल होगी वही चीज़ मैं आपको दिखा दूंगा। और ये अब हम बैटरी का कनेक्टर अपना जो हटाया था उसको लगा देते हैं और फिर आपको इसको रिपेयर करके दिखाते हैं। दोस्तों दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगती है आप कमेंट वगैरह करके मुझे बताया कीजिए। और आप लोगों का प्यार बहुत ही अच्छा मिल रहा है दोस्तों, बहुत ही अच्छा लगता है। मेरा शौक़ था ये <laughs> कि मैं अपना काम दूसरों को सिखा सकूं। और दो क्योंकि दोस्तों किसी ने बताया था बड़े बुज़ुर्गों ने कि ज्ञान बांटने से कभी कम नहीं होता है, तो इसी वजह से मैं अपना ज्ञान सोचता हूँ आप लोगों को भी सिखा दूँ और आप सीख के अच्छे से कामयाब हो जाएँ मेरे भाई, तो मुझे बहुत ही खुशी होगी। और ये देखिए, इसकी जो हीट सिंक थी हमने खोली थी, वो इसमें कस लेंगे और फिर इसको अच्छे से वर्क करेंगे। तो ये देखिए हमने इसमें कस ली है, थोड़ी सी वीडियो कट की ताकि भाई वीडियो लंबी भी हो जाती तब भी दिक्कतें होती हैं थोड़ी सी, कोई दिक्कत नहीं है। हम ये देखिए अब इसमें पेस्ट वगैरह वो सॉरी ये जो हमारा पेस्ट था इसी में मैंने थोड़ा सा सोल्डर रख लिया था। ये मैं बैग में रखता हूँ अपना, कहीं भी थोड़ा बहुत काम करने के लिए, या घर पे रख देता हूँ थोड़ा सा। ये देखिए बेहतरीन तरीके से दोस्तों आपको काम सीखना है और काम करना है तो आप मेरी वीडियो देखिए, नहीं तो भैया कहीं भी देख सकते हैं, मेरे को कोई ऐतराज़ नहीं है आपसे। ये देखिए ये चारों तार जो हैं ये इसके अंदर लगा देने हैं। ये देखिए बड़े बेहतरीन तरीके से इसमें डाल देंगे। दोस्तों मैं आपका टाइम भी बचाऊंगा और आपको सिखा भी दूंगा। ये देखिए ये चारों तार हमारे ऊपर आ गए और इस एमसीपीसी में भी सेम एलईडी प्लस माइनस और वो सारे कोड वर्ड लिखे हुए हैं जो कि नीचे लिखे हुए थे, तो आप उसी प्रकार से देख के इसमें सोल्डिंग कर सकते हैं। ये देखिए जैसे हम सोल्डिंग कर रहे हैं ऐसे ही आप कर लेंगे और बेहतरीन ये बल्ब अब हमारा साल छः महीने के लिए बहुत ही बेहतरीन चलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि हमने सारी एसएमडी नई लगाई हैं और ड्राइवर का जो कंडेंसर फूला था वो भी लगा दिया, तो कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है। मेरे ख्याल में ये साल भर तो आराम से ही चलेगा अगर ड्राइवर में और कोई प्रॉब्लम नहीं आती। और जल्दी ड्राइवर में खैर प्रॉब्लम भी नहीं आती, लेकिन मैं आपको बताए दे रहा हूँ अगर ड्राइवर में कोई प्रॉब्लम नहीं आती तो साल डेढ़ साल ये हमारा वर्क करेगा आराम से। ये देखिए जैसे जैसे हमने तार हटाए थे वैसे आप लगा लेंगे। अगर आपको नहीं समझ में आता तो प्लेट पे और एमसीपीसी पे कोड वर्ड लिखे होते हैं, आप उसी प्रकार से लगाएं।
बस इतना ध्यान रखें। और ये देखिए हमने चारों तार अच्छे से सोल्ड कर लिए और हमारा ये बैटरी से वर्क कर रहा था। और ये देख लीजिए आप, अरे जला क्यों नहीं भाई? अच्छा <laughs> ये देखिए जल गया दोस्तों, मैंने तो सोचा ये बेइज्जती करा देगा, ऐसा कुछ नहीं। तो ये देखिए बेहतरीन जल रहा है हमारा बल्ब, जैसे लाइट से जो वर्क नहीं कर रहा था तो हमारा बेहतरीन जल रहा है। सारी एम सी पी सी हमने चेंज कर दी और दोस्तों वही बल्ब है, वही सब कुछ है, आप देख लीजिए। मैं इसलिए ही आपको प्रूफ के साथ दिखाता हूँ कि आपको कन्फ्यूज़न ना हो। सारी एल ई डीज़ हमने चेंज कर दी और बेहतरीन बेहतरीन बेस्ट क्वालिटी का ये बल्ब हो गया, कोई भी दिक्कत नहीं है ये। तो दोस्तों आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए। दोस्तों ऐसी ऐसी चीज़ें आपको सिखा दूंगा कि आप काम करने लगेंगे। दोस्तों दे, वीडियो देखने का मतलब अलग होता है और काम सीखने का मतलब अलग होता है। ये नहीं कि वीडियो देखी और भूल गए वो काम ख़त्म, ऐसा नहीं है। मैं आपको वो चीज़ें सिखा दूंगा तो आप देखकर और काम सीख कर और काम खोल भी लेंगे, अपना काम करेंगे। तो दोस्तों चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।